नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं यहाँ पर एक नई श्रृंखला को शुरू कर रही हूँ जो है आयुर्वेदा से रिलेटेड। आयुर्वेदा का बहुत ही सीधा कनेक्शन है एस्ट्रोलॉजी के साथ, ज्योतिष के साथ। आप कभी भी पुराने स्क्रिप्चर्स को पढ़ेंगे, पुराने वेदों को पढ़ेंगे तो आपको पता लगेगा कि वहाँ पर आयुर्वेदा और एस्ट्रोलॉजी को कितना अच्छा कंबाइन करके किसी भी बीमारी का जो सॉल्यूशन निकाला जाता था। किसी भी शुभ मुहूर्त में जब कोई दवाई बनाई जाती है तो वो बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव हो जाती है, उसका असर बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, क्योंकि मुहूर्त का हमारे ज्योतिष में बहुत ही अच्छा रोल है। जब हम मुहूर्त के साथ कोई भी काम करते हैं तो वो काम जो है उसके सक्सेस के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। ये पूरी तरह से एक साइंटिफिक तरीका है, ये पूरी तरह से एक साइंटिफिक विधि है, इसे हम नकार नहीं सकते, क्योंकि आयुर्वेदा में बहुत ज़्यादा नक्षत्रों का रोल है, बहुत ज़्यादा ग्रहों का रोल है। ज्योतिष शास्त्र में 27 नक्षत्र पाए जाते हैं और उसके जो प्रथम नक्षत्र हैं वो अश्विन माने जाते हैं। इस नक्षत्र के जो देवता हैं वो अश्विन हैं। माना जाता है कि जो भी व्यक्ति इस नक्षत्र में पैदा होते हैं उनमें हीलिंग प्रॉपर्टीज़ होती हैं, यानी कि अगर वो अपने हाथ से किसी को दवा भी दे देते हैं तो उन्हें लग जाती है, अगर पानी भी पिला देते हैं वो भी दवा का काम करता है। तो इस प्रकार की प्रॉपर्टीज़ जो हैं वो ऐसे नक्षत्र वाले व्यक्तियों में पाई जाती हैं, क्योंकि माना जाता है कि ऐसे व्यक्तियों को अश्विन कुमार का आशीर्वाद मिलता है। इसी प्रकार से पुराणों में बहुत जगह पर आयुर्वेद का वर्णन मिलता है। आयुर्वेद में जहाँ पर बहुत सारे उपाय बताए गए हैं, वहीं आयु वृद्धि के भी बहुत सारे उपाय हैं। यह इस तथ्य को प्रमाणित करता है कि ज्योतिष, धर्म और आयुर्वेद एक दूसरे से पूर्णतः मिले हुए हैं, पूर्णतः गुथे हुए हैं। पुराणों में यह वर्णन कई जगह पर मिलता है कि आयुर्वेदाचार्यों को ज्योतिष का पूर्ण ज्ञान हुआ करता था, जिसका प्रयोग रोग की पहचान, औषधि बनाने के लिए, औषधि प्रारंभ करने के लिए, शुभ मुहूर्त के लिए वो किया करते थे। अथर्ववेद में भी आयुर्वेद का वर्णन है, रोगों के प्रकारों का वर्णन है। पहले समय में ऐसा होता था कि जब भी कोई दवा बनाई जाती थी तो ग्रह स्थिति देखकर, नक्षत्र देखकर ही दवा को बनाया जाता था, ताकि वो ज़्यादा से ज़्यादा असर कर सके और जल्दी से जल्दी असर कर सके। परंतु आजकल का जो समय है वहाँ पर किसी के पास भी इतना टाइम नहीं है कि वो अपने ग्रहों को और नक्षत्रों को देखे और उसके बाद वो दवा ले। और ऐसी आजकल डिजीज़ और बीमारियाँ चली हुई हैं कि आपको समय ही नहीं देती हैं इतना समझने के लिए कि कौन सा ग्रह अच्छा है और कौन से नक्षत्र अच्छे हैं। तो मैंने यहाँ पर थोड़ी सी कोशिश की है कि आप अपने ग्रह और नक्षत्रों के हिसाब से आप अपनी होम रेमेडीज़ कर सकते हैं, आप अपना आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट घर पर दवा बनाकर कर सकते हैं, जिससे आपकी छोटी-छोटी बीमारियाँ जो हैं वो बहुत ही आसानी से ठीक हो सकती हैं। आजकल के समय में बहुत सारी ऐसी बीमारियां हैं जो बड़े लंबे समय तक चलती हैं और आसानी से ठीक नहीं होती, और एलोपैथिक मेडिसिन्स में उनका ट्रीटमेंट भी बहुत ही लंबा होता है और उन्हें हमेशा और सारी उम्र कई बार लेना पड़ता है। ऐसी बहुत सारी बीमारियां हैं जैसे बीपी की प्रॉब्लम है, कोलेस्ट्रॉल का बढ़ना, थायराइड होना, अर्थराइटिस का होना, बहुत सारी ऐसी दिक्कतें हैं जो बहुत ही ज़्यादा कॉमन हो गई हैं और इनमें आप एलोपैथिक ट्रीटमेंट्स को बहुत ही लंबे समय तक लेते रहते हैं, तब भी इनका प्रॉब्लम, इन प्रॉब्लम्स का जो सॉल्यूशन है वो आपको परमानेंट नहीं मिल पाता है। तो ऐसे में आप कोई आयुर्वेदिक उपाय जो आप एक नक्षत्र देखकर, एक मुहूर्त देखकर, एक अच्छा समय देखकर आप अपनी मेडिसिन या होम रेमेडी को खुद घर पर बनाकर उसे अच्छे तरीके से यूज़ कर सकते हैं ताकि वो लंबे समय तक आपको आराम दे सके। तो इस प्रकार की कोशिश मैंने यहाँ पर की है। मुझे लगता है कि आप लोगों को ये वीडियोस अच्छी लगेंगी। इसकी श्रृंखला मैं कल से शुरू करने वाली हूँ। आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और इसे ज़रूर देखें ताकि आपको कुछ हेल्थ टिप्स ऐसे मिल सकें जिससे आपको होम रेमेडीज़ के साथ ही अपनी बीमारियों का इलाज मिल सके। साथ में मैंने यहाँ पर कंबाइन किया है कुछ मंत्रों को, कुछ ऐसे मंत्र जो आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा दे सकते हैं और वो उसी बीमारी से रिलेटेड होंगे। अगर आप उन्हें मेडिसिन बनाते हुए पढ़ेंगे तो उन मेडिसिन में बहुत ही ज़्यादा शक्ति आ जाएगी और वो आपको और भी ज़्यादा असर कर सकेंगी। साथ में मैं बताऊंगी कुछ ऐसे ज्योतिषीय उपाय जो आपकी बीमारी से रिलेटेड होंगे और आपकी बीमारी को ठीक करने में वो बहुत ही ज़्यादा आपकी मदद करेंगे। अगर आप उन छोटे-छोटे ज्योतिषीय उपाय को भी करते हैं तो आपको बहुत जल्दी रिलीफ मिल जाएगा। तो चलिए शुरू कीजिए, जल्दी से जल्दी comment करना कि आप किस बीमारी का सॉल्यूशन चाहते हैं, तो हम उसी प्रकार से आगे वीडियोस को आपके साथ शेयर करना शुरू करेंगे। और अगर आप इन सॉल्यूशंस को जानना चाहते हैं तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ में नीचे नोटिफिकेशन बेल को भी ज़रूर प्रेस करें ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच सके। और साथ में इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें और इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।